Hello my dear students, I hope you all are doing good and in this video we will solve IELTS reading test and reading test को सॉल्व करने से पहले मैं आपके साथ इंपॉर्टेंट tips शेयर करूंगी जिनको कि अगर आप रेगुलर बेसिस पे वन एंड हाफ मंथ के लिए भी फॉलो करते हो तो then trust me आप रीडिंग में easily seven, seven point five and eight band achieve कर सकते हो। अभी सुनने को तो मे भी कई स्टूडेंट्स को ये टफ भी लग रहा होगा कि कैसे आ जाएगा वन एंड हाफ मंथ में सेवन, सेवन पॉइंट फाइव और एट बैंड रीडिंग में, बट ट्रस्ट मी अगर जो भी tips मैं आपके साथ अभी शेयर करूँगी उनको आप सीरियस होके फॉलो करते हो वन एंड हाफ मंथ के लिए, then आप खुद अपना रिज़ल्ट शेयर करोगे मेरे साथ कि हाँ जी जो भी इम्प्रूवमेंट आएगी, कैसे आपका बैंड स्कोर इम्प्रूव होगा वो आपको खुद को देखने को मिलेगा। तो टिप नंबर वन क्या है कि जब भी आपने रीडिंग टेस्ट स्टार्ट करना है ना, सॉल्व करना, जब भी आपने अपना रीडिंग टेस्ट स्टार्ट करना है तो उस टाइम के, उस टाइम पे जो आपका माइंड है वो फुली फोकस्ड होना चाहिए आपके टेस्ट पे, रीडिंग टेस्ट पे। इधर उधर की थॉट्स, थिंकिंग वगैरह कुछ नहीं चलना चाहिए आपके माइंड में, है ना। अगर आपके हाथ में आपका टेस्ट है बट आप सोच इधर उधर रहे हो या टेंशन में हो कि क्या होगा क्या होगा, तो इतनी टेंशन नहीं लेना है, इतना अपने माइंड को डाइवर्ट नहीं करना, आपने फुली अपने रीडिंग पे फोकस्ड होके सॉल्व करना, then आपको ईजिली आंसर्स मिलेंगे एंड करेक्ट आंसर्स भी मिलेंगे अपने क्वेश्चंस पे। सेकंड टिप जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो क्या है कि जो आपका मटेरियल है वो real exam के लेवल का होना चाहिए। तो प्रैक्टिस करने के टाइम पे मटेरियल आपको कहाँ से मिलेगा real exam के लेवल का, तो इसके लिए आपने कैम्ब्रिज की बुक्स को या तो परचेज़ कर लेना है मार्केट से, या फिर आपने क्या करना है इसके जो पीडीएफ है वो गूगल से आप डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकते हो। डेली बेसिस पे आपने एक टेस्ट प्रैक्टिस करना है, कब? मॉर्निंग में। मॉर्निंग में आपका जो माइंड है वो रिलैक्स्ड होता है, प्लस आलतू फालतू की डिस्ट्रैक्शंस नहीं होती। इससे आपको क्या ज़्यादा करेक्ट आंसर्स मिलेंगे, इससे आपका कॉन्फिडेंस भी बूस्ट होगा कि हाँ जी मेरा अच्छा स्कोर जा रहा है, तो ये आपका फाइनल एग्जाम में काफ़ी आपकी हेल्प करेगा। नेक्स्ट, इसके लिए आप अगर कैम्ब्रिज का डेली बेसिस पे एक टेस्ट भी प्रैक्टिस करते हो वो सफिशेंट है, मोर देन इनफ है। दो टेस्ट प्रैक्टिस करने की बजाय एक कोई अच्छे से करो एंड उसके बाद जो मिस्टेक्स आती हैं, जब आपने सारा टेस्ट सॉल्व कर लिया then आपने आंसर्स चेक करने, जो मिस्टेक्स आएंगी उनको आपने एनालाइज करना, उनको आपने इम्प्रूव करना कि मेरी मिस्टेक क्यों आई, तो ये इम्प्रूवमेंट मस्ट है। Then उसके बाद जो भी है, एक सेकंड, एंड मैंने खुद ये चीज़ें इम्प्लीमेंट करी और मैं मुझे बहुत अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिले था, इसीलिए मैंने आपके साथ ये tips शेयर करी हैं। इसके बाद जब आप प्रैक्टिस करते हो ना टेस्ट, तो रियल एग्ज़ाम कंसिडर करके आप प्रैक्टिस किया करो। उस टाइम पे आपका कोई मैसेजेस वगैरह पे नहीं जाना चाहिए, कोई कॉल्स वगैरह कुछ नहीं आना चाहिए। अगर आप फ़ोन से प्रैक्टिस करते हो, है ना, गूगल से अगर आप डाउनलोड करके पीडीएफ मोबाइल फ़ोन से प्रैक्टिस करते हो, उस टाइम पर आपका जो मोबाइल फ़ोन है वो फ़्लाइट मोड पर होना चाहिए। प्रॉपर वन आवर का अलार्म सेट करके आपने रियल एग्ज़ाम कंसिडर करके उसको सॉल्व करना है। तो ये थी इम्पॉर्टेंट tips. तो उसके बाद हम अभी अपना रीडिंग टेस्ट को सॉल्व करेंगे। देखो, जब भी आपको आपके हाथ में रीडिंग टेस्ट आता है तो आपने डायरेक्टली उसको रीड करने नहीं लगना, आपने पहले जाना क्वेश्चंस पे, कि क्वेश्चंस पे जाओगे, देखो कौन सी टाइप के क्वेश्चंस है। जब आप रियल एग्जाम में होते हो ट्राई करा करो पहले इजी टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करें, लाइक ट्रू फॉल्स एग्जाम ओ ब्लैंक्स, है ना, ये वाली चीज़ों को आप पहले सॉल्व करो, उसके बाद डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस को सॉल्व करो। तो तो इससे आपकी काफ़ी हेल्प होगी ज़्यादा क्वेश्चंस के करेक्ट आंसर्स फाइंड करने में। नाउ देखते हैं हमारे पास किस टाइप के क्वेश्चंस है, ट्रू फॉल्स हैं, not given है, है ना। अगर आपको ट्रू फॉल्स में है तो आप आंसर्स में ट्रू फॉल्स मार्क करोगे, अगर येस नो में गिवन है तो आप आंसर्स में येस नो मार्क करोगे। तो पहले आपने जाना है क्वेश्चंस पे, क्वेश्चन देखो, उसको आप अच्छे से रीड करो कि एग्जामिनर ने क्या क्वेश्चन दिया, उसमें से जो मेन कीवर्ड्स हैं उनको हाईलाइट करो, उसकी हेल्प से आप पैसेज पे जाओ, पैराग्राफ्स को रीड करो, जो लिंकर मीन्स कीवर्ड्स हैं, सॉरी लिंकर्स बोल दिया मैंने, जो कीवर्ड्स हैं उनकी हेल्प से आप लोकेशन फाइंड करके पैराग्राफ में वहाँ से आप अपना आंसर फाइंड करोगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, Other countries had built underground railways before the metropolitan line opened. कि जो अदर कंट्रीज़ थी, अदर कंट्रीज़ कंट्रीज़ की बात हो रही है, उन्होंने अंडरग्राउंड रेलवे बिल्ट किया था before metropolitan line opened. So metropolitan line की है, ये भी एक अंडरग्राउंड रेलवे ही है। जब आप पैराग्राफ रीड करोगे वहाँ से आपको इसकी क्लैरिटी मिलेगी, है ना। तो वो बोल रहे हैं कि जो अदर कंट्रीज़ थी उन्होंने मेट्रोपॉलिटन लाइन से पहले अंडरग्राउंड रेलवे को ओपन किया था। मीन्स अदर कंट्रीज़ में अंडरग्राउंड रेलवेज इस लाइन से पहले एग्जिस्ट करते थे। तो हम देखते हैं अपने उस पे पैराग्राफ पे जाएंगे एंड वहाँ से देखते हैं हम इसका answers. See wait a second, wait a second. So पहले भी हमने ये वाला टेस्ट सॉल्व किया है, तो उसमें हमने ट्रू फॉल्स सॉल्व करे थे। तो इसके लिए हमने ऊपर वाला जो सारा पैराग्राफ था उसको हमने रीड कर लिया था इधर तक। नाउ हम क्या करेंगे, नेक्स्ट पैराग्राफ पे जाएंगे। तो जिन्होंने वो वाली वीडियो नहीं देखी वो जाके इस चैनल पे देख सकते हो, उसका लिंक मैं कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दूंगी। अब देखो हम रीड करते हैं अपना paragraph. The Metropolitan line which opened on 10th Jan 1863 was the world's first underground railway. Paragraph में हमें क्या इन्फॉर्मेशन मिल रही है कि जो मेट्रोपॉलिटन लाइन थी वो ओपन कब हुई थी? टेंथ जैन 1863 को ओपन हुई थी। एंड ये मेट्रोपॉलिटन लाइन है ना, वो वर्ल्ड का फर्स्ट अंडरग्राउंड रेलवे था। On its first day almost 40,000 passengers were carried between. देखो नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन दी है, है ना, तो हमारा आंसर इसमें से मिल गया हमें कि जो मेट्रोपॉलिटन लाइन थी वो वर्ल्ड का फर्स्ट अंडरग्राउंड रेलवे था। मीन्स इससे पहले और किसी भी कंट्री में कोई भी अंडरग्राउंड रेलवे एग्जिस्ट नहीं करता था। इधर क्या इंफॉर्मेशन मिल रही है कि जो ये वाली लाइन थी मेट्रोपॉलिटन, ये वर्ल्ड का फर्स्ट अंडरग्राउंड रेलवे था। मीन्स सबसे पहले जो अंडरग्राउंड रेलवे बना था वो मेट्रोपॉलिटन लाइन थी। इससे पहले कहीं पे भी किसी भी कंट्री में कोई भी अंडरग्राउंड रेलवे एग्जिस्ट नहीं करता था। तो हमें अपना क्वेश्चन का आंसर मिल गया फॉल्स। कैसे फॉल्स? उन्होंने बोला कि अदर कंट्रीज़ में मेट्रोपॉलिटन लाइन से भी पहले अंडरग्राउंड रेलवे एग्जिस्ट करते थे, बट पैराग्राफ में हमने क्या रीड किया कि जो मेट्रोपॉलिटन लाइन थी ये वर्ल्ड का फर्स्ट अंडरग्राउंड रेलवे था। मीन्स सबसे पहला अगर कोई अंडरग्राउंड रेलवे बना था तो वो मेट्रोपॉलिटन लाइन थी। तो इससे पहले अदर किसी भी कंट्री में किसी भी प्लेस पे कोई अंडरग्राउंड रेलवे एग्जिस्ट नहीं करता था। बट क्वेश्चन में था कि इससे भी पहले अदर कंट्रीज़ में अंडरग्राउंड रेलवे थे, तो इससे कॉन्ट्राडिक्शन आएगी। सो हमारा आंसर क्या आ गया, फॉल्स। तो ऐसे आप कीवर्ड्स की हेल्प से अपने आंसर्स को फाइंड आउट किया करो। Next question is question number 8. More people, wait a second, more people than predicted travelled on the Metropolitan line on the first day. वो बोल रहे हैं कि जितनी प्रेडिक्शन करी गई थी कि जो मेट्रोपॉलिटन लाइन का फर्स्ट डे है, मीन्स जितनी प्रेडिक्शन करी गई थी कि इतने पीपल ट्रैवल करेंगे, उससे ज़्यादा लोगों ने ट्रैवल किया मेट्रोपॉलिटन लाइन पे इसके फर्स्ट डे में। मोर पीपल दैन प्रेडिक्टेड, कि जितनी प्रेडिक्शन करी गई थी उससे ज़्यादा लोगों ने ट्रैवल किया मेट्रोपॉलिटन लाइन पे on the first day, first day पे। तो अगर तो हमें पैराग्राफ में मिलेगा कि जितने प्रेडिक्शन करी गई थी उससे ज़्यादा लोगों ने ट्रैवल किया था तो ट्रू, अगर वहाँ पे दिया होगा कि उससे कम लोगों ने ट्रैवल किया था, इधर मोर है ना, अगर उधर लेस होगा then हमारा फॉल्स आएगा, अगर इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं गिवन then not given आएगा। तो हम चलते हैं अपने पैराग्राफ में, वहाँ पे जाके हम इसको रीड करते हैं एंड अपना आंसर को फाइंड आउट करते हैं। तो एक सेकंड, लोकेशन देखते हैं हम इसकी। तो यहाँ तक था, हमने रीड किया था। वेट एक सेकंड, हाँ जी देखो इधर तक हमने रीड कर लिया था, उससे नेक्स्ट रीड करेंगे। On its first day, Metropolitan line की बात हो रही है, है ना, तो लोकेशन मिल गई आपको अपने क्वेश्चन की कि इसके फर्स्ट डे में, तो क्वेश्चन में भी था ना on first day, on its first day, तो वो लोकेशन भी मिल गई हमें, कीवर्ड्स मिल गए। On its first day almost 40,000 passengers were carried between Paddington and Farringdon. The journey talking about 18 minutes. By the end of Metropolitan's first year of operation, 9.5 million journeys had been made. तो देखो इ-, इ-, इस पैराग्राफ को हमने रीड किया तो हमें क्या इन्फॉर्मेशन मिली कि इसके फर्स्ट डे पे, मीन्स मेट्रोपॉलिटन लाइन के फर्स्ट डे पे कितने पैसेंजर्स ने ट्रैवल किया था, फोर्टी थाउजेंड, 40,000 पैसेंजर्स ने ट्रैवल किया था। तो इधर कोई भी इन्फॉर्मेशन गिवन है कि प्रिडिक्शन कितने की करी गई थी, कितने पैसेंजर्स ट्रैवल करेंगे, मीन्स इतने पीपल ट्रैवल करेंगे, कोई भी प्रिडिक्शन की बात हुई नहीं। कुछ भी उन्होंने दिया कि जितनी प्रिडिक्शन थी उससे ज़्यादा पीपल थे या उससे कम थे, कुछ भी ऐसी इन्फॉर्मेशन गिवन नहीं है। जस्ट उन्होंने बोला कि इसके फर्स्ट डे में 40,000 पैसेंजर्स ने ट्रैवल किया था। कोई मोर की बात नहीं, कोई लेस की बात नहीं, कोई प्रिडिक्शन की बात नहीं, कुछ नहीं उन्होंने प्रिडिक्ट किया था कि कितने ट्रैवल करेंगे। तो इसके लिए हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं है, तो हमारा आंसर क्या आया, not given. Next question is the use of ventilation shafts fail to prevent pollution in the tunnels. कि जो वेंटिलेशन शाफ्ट्स को यूज़ किया गया था उन्होंने पोल्यूशन को प्रिवेंट नहीं किया, वो मीन्स सक्सेसफुल नहीं थे पोल्यूशन को प्रिवेंट करने के लिए, मीन्स फेल्ड थे। पोल्यूशन को किस में प्रिवेंट करना था, टनल्स में। मीन्स वेंटिलेशन शाफ्ट्स को कहाँ पे यूज़ किया गया था कि टनल्स में इनको पोल्यूशन को प्रिवेंट करने के लिए यूज़ किया गया था, बट ये फेल रहे इसमें। तो इसको देखते हैं, हम अपने पैराग्राफ पे जाते हैं। जस्ट वेट एक सेकंड, हाँ जी वेट अ सेकंड। यहाँ तक हमने रीड कर लिया था, देख सकते हो आप कि जो मेट्रोपॉलिटन लाइन थी उसके रिगार्डिंग हमने रीड कर लिया था। नेक्स्ट रीड करेंगे। Even as the Metropolitan began operation, the first extensions to the line were being authorized. These were built over the next 5 years, reaching Moorgate in the east of the London and Hammersmith, Hammersmith in the west. Next, वेंटिलेशन शाफ्ट्स की अभी तक बात नहीं हुई, सो हम रीड कर, करते चलते हैं। The original plan was to pull the trains with steam locomotives using fire bricks in the boilers to provide steam, but these engines were never introduced. Instead, the line used specially designed locomotives that were fitted with the water tanks. Next, in which steam could be condensed. However, smoke and देखो अभी तक वेंटिलेशन शाफ्ट की बात नहीं हुई, कोई पोल्यूशन की बात नहीं हुई, कोई टनल की बात नहीं हुई। तो जब तक हमें कीवर्ड्स नहीं मिल रहे हम रीड करते जाते, जिधर हमें कीवर्ड्स मिले हमें लोकेशन मिल जाएगी हमारे क्वेश्चन की। However, smoke and fumes remained a problem even though ventilation shafts were added to the tunnels. देखो आगे जो स्मोक एंड फ्यूम प्रॉब्लम रही, चाहे वेंटिलेशन शाफ्ट्स को यूज़ भी किया गया था, ऐड भी किया गया था टनल्स में। कीवर्ड्स मिल गए टनल्स, वेंटिलेशन शाफ्ट्स, पोल्यूशन के लिए उन्होंने यूज़ किया फ्यूम्स, इससे अबव हमने रीड किया था smoke. Smoke and fumes remained a problem. Remained a problem means smoke and fumes क्या होगा, पोल्यूशन मीन्स ये स्मोक एंड फ्यूम्स ये प्रॉब्लम रहे चाहे वेंटिलेशन शाफ्ट्स को ऐड किया गया टनल्स में। मीन्स वो बोल रहे हैं चाहे इनको वेंटिलेशन शाफ्ट्स को टनल्स में यूज़ भी किया गया, मीन्स ऐड किया गया, स्टिल जो स्मोक एंड फ्यूम्स थे वो प्रॉब्लम थी, मीन्स इससे पोल्यूशन की प्रॉब्लम स्टिल भी थी। तो हम अपने क्वेश्चन को रीड करते हैं एंड आंसर मार्क करते हैं कि जो यूज़ था वेंटिलेशन शाफ्ट्स का ये फेल रहा पोल्यूशन को प्रिवेंट करने के लिए। तो सेम थिंग हमें पैराग्राफ में गिवन है, सो हमारा आंसर क्या है, ट्रू। नेक्स्ट हम रीड करते हैं क्वेश्चन। तो ऐसे आपने कीवर्ड्स की हेल्प से अपने पैरा पैराग्राफ्स पे जाना है एंड क्वेश्चंस की लोकेशन चेक करनी है, फाइंड आउट करके देन वहाँ से आपको अपने क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। Next is a different approach from the cut and cover technique was required in London central area. वो बोल रहे हैं कि एक डिफरेंट अप्रोच, किससे डिफरेंट अप्रोच, एक तो कट एंड कवर टेक्निक थी, ये वाला मेथड था, मीन्स ये वाली टेक्निक थी, कौन सी, cut and cover technique. So इससे different different approach means cut and cover की अप्रोच से एक डिफरेंट अप्रोच चाहिए थी, was required in London central area. तो हमारे इधर से कीवर्ड्स कौन कौन से हैं, एक तो डिफरेंट अप्रोच की बात करी जाएगी, एक कट एंड कवर टेक्निक की बात करी जाएगी, एक लंदन का जो सेंट्रल एरिया है उसकी बात करी जाएगी। तो इन कीवर्ड्स की हेल्प से हम अपना जो लोकेशन है क्वेश्चन का उसको फाइंड आउट करते हैं, देन उसके बाद हम आंसर को मार्क करेंगे। तो हम चलते हैं अपने पैराग्राफ पे। तो हमने रीड किया था वेट वेट वेट, हाँ जी, हमने वेंटिलेशन शाफ्ट्स तक को रीड कर लिया था। नेक्स्ट रीड करते हैं। Despite the extension of the underground railway by the eighteen eighties, congestion on London streets had become worse. कि इसकी जो अंडरग्राउंड रेलवे था इसकी एक्सटेंशन के बावजूद भी जो लंदन की स्ट्रीट्स थी वहाँ पे कंजेशन की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा थी। तो इसको नेक्स्ट रीड करते हैं। The problem was partly that the existing underground lines formed a circuit around the center of London and extended to the suburbs but did not cross the capital center. कि वो आप ना ट्राई किया करो जो इन्फॉर्मेशन गिवन है उसको अंडरस्टैंड करने की, अगर आपको अंडरस्टैंडिंग है then आपको अच्छे से आपका आंसर मिल जाएगा। कि वो बोल रहे हैं कि जो प्रॉब्लम पार्टली थी एग्जिस्ट कर रही थी अंडरग्राउंड रेलवे जो लाइंस थी फॉर्म्ड आ सर्किट, उन्होंने ना सर्किट फॉर्म किया था जो लंदन का सेंटर था एंड उनको एक्सटेंड किया गया था सबर्ब्स तक, बट जो ये वाली लाइन थी इसने कैपिटल के सेंटर को क्रॉस नहीं किया था। Next, the cut and cover method of construction was not an option in this part of capital. See हमारी लोकेशन आ गई है, देखो कट एंड कवर टेक्निक की बात हुई थी, इधर उन्होंने राइट कर दिया कट एंड कवर मेथड, है ना, कि जो कट एंड कवर मेथड था कंस्ट्रक्शन का वो ऑप्शन नहीं थी, मीन्स अल्टरनेटिव नहीं था in this part of capital. The only alternative was to tunnel deep underground. देखो इधर से हमें क्वेश्चन का आंसर मिल गया कि जो कट एंड कवर मेथड था ये ऑप्शन नहीं था इस पार्ट में कैपिटल के, तो जो अल्टरनेटिव था वो D, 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 sorry, deep underground था। तो यहाँ से ही हमारा क्वेश्चन मिल गया कि जो कट एंड कवर मेथड वो ऑप्शन नहीं था, मीन्स वो सोल्यूशन नहीं था इस केस में। तो इधर भी उन्होंने बोला कि जो कट एंड कवर है वो सोल्यूशन नहीं था, इसके अलावा कोई डिफरेंट अप्रोच मीन्स कोई डिफरेंट मेथड रिक्वायर्ड था। तो हमारा आंसर आ गया true. Next, the windows on city and south London trains were at were at eye level, कि जो विंडोज़ थे city and south London trains में वो आई लेवल पे थे। जब आप ट्रेन्स में ट्रैवल करते हो तो आपको विंडोज़ है जो आई लेवल पे मिलते हैं, है ना, डायरेक्टली आप वहाँ से देख सकते हो आउटसाइड। तो वही देखते हैं हम कि जो सिटीज़ की बात करें उधर विंडोज़ थे, जो साउथ लंदन ट्रेन में विंडोज़ थे, अगर तो वो आई लेवल पे होंगे then तो ट्रू, अगर नहीं होंगे then false, अगर इन्फॉर्मेशन ही गिवन नहीं होगी then हमारा आंसर आएगा not given. तो चलते हैं हम अपने पैराग्राफ पे एंड then हम अपने क्वेश्चन को फाइंड आउट करते हैं। तो इधर तक हमने रीड कर लिया था। Next, although the technology to create these tunnels existed, steam locomotives could not be used in such a confined space. It was not until the development of a reliable electric motor and a means of trans- transferring power from the generator, एक second, to a moving train. Next, that the world's first deep level electric railway, the City and South London. तो कीवर्ड्स मिल गए, the City and South London. Keywords की हेल्प से हम लोकेशन को फाइंड आउट करते हैं एंड वहाँ से हम अपना आंसर फाइंड आउट करते हैं कि जो the City and South London became possible, the line open in 1890 and ran from the city to Stockwell south of the River Thames. The train were made up of three carriages and driven by electric engines. The carriages were narrow and had tiny windows just below the roof because it was thought that passengers would not want to look out at the tunnels. So location मिल गई, सिटी एंड साउथ लंदन तो देख लिया। नेक्स्ट विंडोज़ की बात हुई थी वो देख ली। देखो कि जो बोल रहे हैं, जो कैरेजेस वर एक तो नैरो थे, एक इनकी टाइनी विंडोज़ थी जो कि just below the roof, roof के नीचे थे। Because it was thought that ये क्या मानना था उनका कि जो पैसेंजर्स थे ना would not want to look out at the tunnel walls, कि जो पैसेंजर्स थे वो आउटसाइड नहीं देखना चाहते थे, तो इसीलिए जो विंडोज़ थी जस्ट बिलो थी रूफ, रूफ से, तो मीन्स आई लेवल पे नहीं थे। अगर आई लेवल पे होते देन वो आउटसाइड देख सकते थे, बट जो पैसेंजर्स थे वो आउटसाइड नहीं देखना चाहते थे टनल्स की वॉल्स को, इसीलिए जो विंडोज़ थी रूफ के बिलो थे, जस्ट बिलो थे। तो हमें आंसर मिल गया हमारा फॉल्स। इधर उन्होंने बोला था ना आई लेवल पे मीन्स वो देख सकते थे, बट उधर था कि वो देखना नहीं चाहते थे, तो विंडोज जस्ट रूफ के बिलो थे, तो हमारा आंसर आ गया false. Next, trains on the Twopenny Tube nearly always ran on time, कि जो ट्रेन्स थी अगर तो वो टाइम पे आती जाती थी, रैन करती थी तो ओके, ट्रू है, फॉल्स है, नॉट गिवन, जो भी है हम फाइंड आउट करते हैं। देखो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप रीड करना चाहो तो कर सकते हो। देन अगर आपने टाइम सेव करना, जस्ट आपने लोकेशन पे जाना है। देन इन 1990, एक second, then in 1990 the Central London Railway known as the Twopenny Tube began operation using new electric locomotives. It was very popular, it was very popular and soon afterwards new railways and extensions were added to the growing tube network. By 19 sorry by 1907 the heart of today's underground system was in place. देखो उन्होंने बोल दिया कि नाइनटीन नाइनटीन हंड्रेड में जो सेंट्रल लंदन रेलवे था उन उसका नाम क्या था, उसको क्या बोलते थे, टपनी ट्यूब। ये ऑपरेशन में आया, यूज़ किया इन्होंने न्यू इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स, ये काफ़ी पॉपुलर था। एंड इसके बाद जो न्यू रेलवे से एक्सटेंशन थे उनको ऐड किया गया to the growing tube network. तो उन्होंने कुछ नहीं बताया कि जो ट्रेन्स थी वो टाइम पे आती थी या लेट आती थी, कुछ नहीं बताया, जस्ट इसकी डेफिनेशन दी है, इसके बारे में इंफॉर्मेशन दी कि क्या है, है ना। इसकी जस्ट इन्फॉर्मेशन मिली तो इसमें कोई भी कुछ भी ऐड नहीं था कि ट्रेन्स टाइम पे आती थी या नहीं आती थी। तो हमारे पास इन्फॉर्मेशन गिवन नहीं है, so our answer is not given. तो ये था हमारे ट्रू फॉल्स। तो जब भी आप प्रैक्टिस करते हो, रीडिंग टेस्ट सॉल्व करते हो, आप भी ऐसे सॉल्व किया करो। देखो हमारे कितने क्वेश्चंस थे, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. तो सिक्स सेवन क्वेश्चंस हैं, है ना, हमारे पास। तो ऐसे ही आपने ट्राई करना है कि जितने भी क्वेश्चंस हैं इजी टाइप के, उनको तो आप स्पेशली फुल के फुल आपके राइट जाने चाहिए। तो अगर आप अंडरस्टैंड करके क्वेश्चंस को सॉल्व करते हो देन डेफिनेटली जो आपके आंसर्स हैं वो ज़्यादा राइट जाएंगे। अगर आपके आंसर्स ज़्यादा राइट जाएंगे तो आपका बैंड स्कोर तो इम्प्रूव होगा ही होगा। तो जो इसके अलावा मैंने स्टार्टिंग में tips आपके साथ शेयर करी थी उनको भी आपने फॉलो करना। आप वन एंड हाफ मंथ के लिए फॉलो कर लो, देन आपको खुद रिजल्ट देखने को मिलेगा एंड खुद आप अपना जो भी फीडबैक होगा वो शेयर करोगे इस चैनल पे। एंड वीडियोस को लाइक ज़रूर किया करो, बिकॉज मैं अपने बिजी टाइम में से टाइम निकाल के आपके लिए वीडियोस का जो भी कंटेंट है उसको रेडी करती हूँ एंड देन उसको अपलोड करती हूँ, तो काफ़ी टाइम लगता है। तो इसके लिए आपको वीडियोस को लाइक ज़रूर किया करो, चैनल को शेयर करो, जो भी है सपोर्ट करो, सब्सक्राइब करो and thank you for watching.